नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel bhakti gyan tyohar में स्वागत है। आज मैं आपको aghan maas ki kahani सुनाने जा रही हूँ। अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में भगवान विष्णु की जय अवश्य लिखिए। साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। अब सुनिए ये कहानी। किसी नगर में एक राजा रहते थे। वो राजा बहुत ही कंजूस थे। उनके दरवाजे पर कोई भी आए, किसी को वो दाना नहीं देते थे। राजा हमेशा यही सोचते थे कि अगर मैंने एक मुट्ठी अन्न दान दे दिया तो धीरे-धीरे मेरा सारा धन अनाज नष्ट हो जाएगा। फिर मेरे बच्चों का क्या होगा, उनके बच्चों का क्या होगा। एक दिन की बात है, राजा ने अपने एक मंत्री से पूछा कि तुम बताओ, मेरे पास कितना धन है, मेरे धन से मेरी कितनी पीढ़ियां खा लेंगी। मंत्री कुछ देर तक सोचता रहा, फिर राजा से कहा, महाराज, आपके पास इतना धन है कि आपकी आने वाली सात पीढ़ी बैठकर खाएंगी, तब खत्म होगा। आपकी सात पीढ़ियों को कोई परेशानी नहीं होगी। तब राजा सोचते हैं कि हम इतने कंजूस हैं, फिर भी एक दिन मेरा धन घट ही जाएगा। मेरी सात पीढ़ी से आगे की पीढ़ी क्या खाएंगे, अब क्या होगा। इसी चिंता में राजा खाना नहीं खाते। तब रानी ने कहा, क्या बात है, आप भोजन क्यों नहीं कर रहे? राजा ने कहा, कुछ नहीं, मुझे भूख नहीं है। फिर रानी बार-बार खाना खाने को कहती है तो राजा थोड़ा सा खाना खा लेते हैं। इसी तरह कई दिन बीत गए और धीरे-धीरे राजा बीमार पड़ गए। अब रानी को बहुत चिंता होने लगी कि राजा को क्या हो गया है। एक दिन की बात है, राजा के दरवाजे पर एक संत महात्मा आए तो रानी बाहर निकलकर आई और संत बाबा से कहा कि मेरे पति तो किसी को दान नहीं देते, लेकिन अभी वो सो रहे हैं, इसलिए मैं आपको अन्न दान देती हूँ। फिर रानी ने संत महात्मा को अन्न दान किया और कहा, बाबा, मेरे पति एक महीने से बीमार हैं, पता नहीं उन्हें किस बात की चिंता है। बाबा ने कहा, अपने पति को बाहर बुलाओ। राजा बाहर आए तो बाबा ने कहा, राजन, आपको क्या हुआ है? तब राजा ने बताया कि बाबा, मेरे एक मंत्री ने कहा है कि तुम्हारी सात पीढ़ी ये अन्न खा सकेंगी, तो बताओ बाबा, मेरी आठवीं पीढ़ी क्या खाएगी? मुझे यही चिंता है। तब बाबा ने कहा कि जंगल में एक बूढ़ी माँ रहती हैं, वह बूढ़ी माँ प्रतिदिन भीख मांगकर खाती हैं। आप उनके पास जाओ और अनाज लेते जाना, तुम्हारी समस्या वो बूढ़ी माँ हल कर देंगी। राजा सोचते हैं कि वह मेरी समस्या को हल कर देंगी, लगता है वह मुझे धन देंगी।
राजा ने एक बोरा अनाज ले लिया और जंगल में गए। जंगल में जाकर वो उन बूढ़ी माँ से मिले। राजा और रानी ने कहा, माई, हम आपके लिए अनाज लाए हैं, आप रख लीजिए। बूढ़ी माँ बोली, बेटा, मैं तो रोज मांग कर लाती हूँ और खाती हूँ। रानी बोली, माई तो कल खा लेना। बूढ़ी माँ ने कहा, कल का कल देखा जाएगा, मैं आज अन्न मांग कर लाई हूँ, मैं इतने अनाज को कहाँ रखूंगी, आप अपना अनाज ले जाइए। राजा को अब समझ में आ गया, ये बूढ़ी माँ रोज भीख मांगती है, कितनी दुखी है, फिर भी इसे कल की चिंता नहीं है। एक हम हैं जो ये सोचकर परेशान रहते हैं कि आठवीं पीढ़ी क्या खाएगी। जब हम कमा रहे हैं वैसे हमारा लड़का कमाएगा, वैसे ही उसका लड़का कमाएगा, उसके पास भी धन होगा। फिर राजा ने सोचा कि अब से मैं भी दान करूंगा और अपना धन धर्म कर्म में लगाऊंगा। ऐसा सोचकर राजा अपने महल में वापस आ गए और वापस आकर राजा ने बहुत बड़ा यज्ञ का आयोजन किया, कई सारे संतों को आमंत्रित किया। राजा ने उन बूढ़ी माँ को भी बुलाया। बूढ़ी माँ आई। जब सब संत भोजन कर रहे थे तो इन बूढ़ी माँ ने एक संत के पैर पकड़ लिए और कहा, ये मेरे प्रभु हैं, आप मुझे वचन दीजिए कि मैं बैकुंठ में वास पाऊं। यह सब देखकर राजा बोले, माई, ये क्या कह रही हो? तब बूढ़ी माँ बोली, ये मेरे प्रभु हैं, इन्होंने मुझे बैकुंठ ले जाने का वचन दिया है। राजा ने कहा, बैकुंठ क्या है? तब बूढ़ी माँ ने कहा, जो लोग दान पुण्य करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, भजन कीर्तन करते हैं, उन्हें बैकुंठ प्राप्त होता है। ऐसे लोग मरने के बाद भी सुख भोगते हैं और जो पापी होते हैं उन्हें नरक में दुख भोगना पड़ता है। राजा को अब सब समझ में आ गया और वह बूढ़ी माँ के पैरों में गिर पड़े। जय हो भगवान विष्णु की। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये कहानी? अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद दोस्तों।